हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ spelling rule number two. According to this rule, यदि किसी नाउन का आखिरी लेटर वाई है तो उसका जब हम प्लूरल बनाएँगे तो वाई हट जाएगा और आई ई एस आ जाएगा। इसी तरह यदि वह वर्ड वर्ब है, मतलब कि किसी वर्ब का आखिरी लेटर वाई है, तो अगर उसका इस्तेमाल हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में करेंगे और subject he she name it this या कोई सिंगुलर है तो वाई हट जाएगा और उसकी जगह आ जाएगा आई ई एस। इसी तरह यदि उन वर्ब्स का इस्तेमाल हम पास्ट इंडेफिनिट में करेंगे, चाहे सब्जेक्ट कुछ भी हो, तब वाई हट जाएगा और आई ई डी आ जाएगा, जो कि बन जाएगी उस वर्ब की सेकंड फॉर्म। इसी तरह दोस्तों यदि कोई वर्ड एडजेक्टिव है और उसका लास्ट लेटर वाई है तो उसका जब हम कंपैरेटिव डिग्री बनाएँगे तो वाई हट जाएगा और उसकी जगह आ जाएगा आई ई आर। और यदि हम उसका सुपरलेटिव डिग्री बनाएँगे उस एडजेक्टिव का तो वाई हट जाएगा और आ जाएगा आई ई एस टी। अब इसी रूल को दोस्तों एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। देखिए singular noun spy, berry, bunny, category, contingency लिखा है और इसका जब प्लूरल बनाएँगे तो वाई हट जाएगा, उसकी जगह आ जाएगा आई ई एस। तो स्पाई का हो गया स्पाइज, बेरी का हो गया बेरीज, बनी का हो गया बनीज, कैटेगरी का हो गया कैटेगरीज, कंटीजेंसी का हो गया कंटीजेंसीज। और दोस्तों वर्ब का एग्जाम्पल देखिए, carry, bury, dry, deny, justify, इन सभी के लास्ट में वाई है और ऐसी कई वर्ब्स होती हैं जिनका लास्ट लेटर वाई होता है, उन सभी में वाई हटा देंगे हम और आई ई एस आ जाएगा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में, यदि सब्जेक्ट जो है वो he, she, name, it, this या सिंगुलर है। जैसे यहां हुआ है, she carries, who buries, this pen dries, he denies, Raman always justifies. इसी तरह दोस्तों पास्ट इंडेफिनिट टेंस में होता है। पास्ट इंडेफिनिट टेंस में वाई हटा देंगे हम वर्ब में से और उसकी जगह आ जाएगा आई ई डी, चाहे सब्जेक्ट कुछ भी हो, और वो वर्ब हो जाएगी फिर सेकंड फॉर्म। यहां पर जैसे देखिए कैरी का कैरिड हो गया है, बैरी का बैरिड हो गया है, ड्राई का ड्राइड, डिनाई का डिनाइड, जस्टिफाई का जस्टिफाइड। दोस्तों B U double R Y जो ये लिखा है इसको बरी नहीं पढ़ते हैं, करेक्ट प्रोनाउंसिएशन होता है bury, B U double R Y bury, जिसका मीनिंग होता है दफनाना।
एडजेक्टिव्स देखते हैं दोस्तों। Are you happier than me? यहाँ पे हैप्पी का कंपैरेटिव डिग्री है happier. Which war was the bloodiest in the human history? यहां पर ब्लडिएस्ट जो है ब्लडी का सुपरलेटिव डिग्री है। I am busier than you, busier जो है बिजी का कंपैरेटिव डिग्री है। His jokes were the funniest in the show. Funniest ये सुपरलेटिव डिग्री है दोस्तों फनी वर्ड की। You seem to be hungrier, hungry का कंपैरेटिव डिग्री होता है हंग्रियर दोस्तों। पर दोस्तों ये इंग्लिश लैंग्वेज है तो ऐसा कैसे हो सकता है कि इस रूल का एक्सेप्शंस ना हो? तो इसके एक्सेप्शंस भी हैं दोस्तों, देख लीजिए। बॉय का बॉयज होगा, मतलब बॉय के साथ एस जुड़ेगा, वाई नहीं हटेगा। टॉय, टॉय का टॉयज होगा, क्लॉय का क्लॉयज होगा, ले, ले का के साथ भी एस जुड़ेगा और पे के साथ भी एस जुड़ेगा एंड से के साथ भी एस जुड़ के सेज हो जाता है। जब हम प्रेजेंट इंडेफिनिट में इसका इस्तेमाल करेंगे और, uh, subject he she name it this या फिर सिंगुलर होगा। और बॉय, बॉय और टॉय जो है वो नाउन है दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। I am sure you have understood this rule and you will never forget to apply this rule wherever it requires. Thank you friends for watching this video. Bye friends.